नमस्कार दोस्तों सच्ची जानकारी नियू और टिप्स इन हिंदी में आपका बहुत बहुत सागत है मैं हूराकेश कुमार दोस्तों आज के वीडियो में आपको कॉंटेक्ट फर्मिंग का विकल्ब बताने जा रहा हूँ जिसे मैंने आजमाया और अपनी आमधनी दुगनी से भी ज्यादा कर लें आप लोगों से निवेदन हैं आप लोग अपना प्यार दुलार देने के लिए चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लें नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे इसके लिए सब्क्राइब के बगल में ही बेल आइकन को एक वार ज़रूर दबा दें वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक एवम अपने मित्रों के साथ ये सेर करना ना भूलें ताकि आपके मित्र भी वीडियो देखकर लाप राप कर सकें दोस्तों बरतमान समय में ज़्यादा फार्मर वायलर चिक्स ही अपने फर्म में डालते हैं और तयार कर बजार में बेशते हैं जो कि 40 दिन में 2 किलो प्लस तक का वजन हो जाता है मगर थोक भाव 75 से 80 के बीच ही रहता है जिस कारण 1000 वर्ड पे औस अतलाव लगभग 10 से 12,000 पे के बीच रहता है ज्यादा मोटल्टी हो जाए तो वो भी खत्म हो जाता है इसलिए मैंने फर्म में क्राइलर चिक्स डाला है जिसे की आम बोल चाल की भासा में रंगीन मुर्गा कहा जाता है क्राइलर चिक्स की तैयारी 50 दिन में लगभग 1 किलो 300 ग्राम से 1 किलो 400 ग्राम हो जाता है एवरेज वेट 1 किलो 300 ग्राम के लगभग आता है साथ ही WOD में रोख पतिरोधक्षम्ता जादा होने के कारण मोटिल्टी भी कम होती है मार्केट में इसका रेट in WOD से 20 रुपया जादा रहता है जैसे अगर वोईलर का मार्केट रेट 75 रुपया तो क्राइलर वर्ड का 95 रुपर प्रती केजी के हिसाब से भाव रहता है इसलिए मुनाफ़ाज जादा होता है ये बात जरूर है कि वॉयलर के अपेक्षा 10 दिन का समय जादा लगता है चुकि क्राइलर 1300 ग्राम के लगभग में ही मार्केट में बेज दिया जाता है जिस कारण अगर 1000 वर्ड का भी फर्म आपने वॉयलर के लिए बनवाया है तो क्राइलर वर्ड 1500 आराम से पाला जा सकता है जिसका मुख्य कारण है कम वजन में ही वर्ड को बेज देना दूसरा क्राइलर के चिक्स का रेट भी कम रहता है बरतमान समय में 19 रुपे प्रती चिक्स का रेट है जो की ज्यादा है क्योंकि इसका रेट 16 रुपे से लेकर 22 रुपे तक के बीच में होता है अब मैं यहाँ चोटा सा उधारन देकर आप लोग को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि बॉयलर चिक्स और क्राइलर चिक्स पालने में क्या अंतर है और मुनाफे में कितने का अंतर होता है मान ले आपने अपने फर्म में 1500 चिक्स क्राइलर के डाले नब्य हजार रुप्या पंद्रह सो वर्ड का अता है पंद्रह सो वर्ड पालने में 3000 रुप्या का मेडिसिन लगा अब इसे टोटल कर लेते हैं 28,500 रुप्या चिक्स के 90,000 रुप्या फीड के 3000 पर मेडिसिन के टोटल हुआ 1,215 रुप्या मान ले आपके वर्ड का अवर्ड का अवर्ड वेट 1,300 ग्राम है वर्ड को पालने में 56 डैमेज हो जाते हैं तो बचा आपके पास 1450 वर्ड 1450 वर्ड को अगर 1,300 ग्राम में अगर मंटिप्लाई करते हैं तो टोटल वजन आया 1880 केजी मार्केट रेट है 95 रुप्या तो 95 गुने 1880 केजी बराबर 1,89,075 रुप्या में आपके वर्ड की विक्री हो वर्ड की तैयारी आई 1,250,500 रुप्या और विक्री हुआ 1,89,75 रुपया तो 1,89,75 रुपया माइनस 1,20,500 रुपया आपके पास बचा 57,575 रुपया अब इसमें 5,000 रुपया लेवर खर्च यवं 28,000 रुपया बिजली खर्च यवं अनिक खर्चों को घटा देते हैं तो 5,000 प्लस 2,500 रुपया बराबर 7,000 रुप अगर हम लोग 7,500 रुपया घटाते हैं तो 5,000 रुपया सुधलाब बसता है अब ज़रा पर केजी तैयारी भी देख लेते हैं टोटल खर्च हमारा 1,25,500 रुपया था जिसमें हम टोटल वर्ट के वजन से डिवाइड करेंगे तो 1,25,500 रुपया डिवाइड 1885 बराबर 400 रुपया 46 पैसा पर केजी वर्ट की तैयारी भीक्रिय हुआ 95 रुपया पर केजी तो 95 रुपया माइनस 400 रुपया 46 पैसा बराबर 300 रुपया 54 पैसा पर केजी हमें सुध्धिलाब हुआ अब आप ही बताएं है ना ये दो गिना से भी ज़्यादा लाब बहुत ही जल और अपने मित्रों के साथ जरूर सेयर करें साथ ही इस चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लें सब्क्राइब के बगल में ही घंटी नुमा आइकन को एक वर जरूर क्लिक कर दें ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद आपका दिन सुभो